हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब बहुत बढ़िया हैं। आज हम करने वाले हैं अभ्यास टेस्ट पेपर कक्षा आठ का सप्ताह नौ का, और इससे पहले मैंने जितने भी सप्ताह आपके पिछले हो चुके हैं उन सबके अभ्यास टेस्ट पेपर को सॉल्व किया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से जाकर आप चेक कर सकते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें। आप बोलते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में कि सर आप मैथ को सॉल्व कराइए, तो इस वीडियो में हम मैथ को भी सॉल्व कराऊंगा। ठीक है बच्चों, एनएएस का आपका पेपर है बारह नवंबर को, तो उसी के लिए अभ्यास टेस्ट पेपर आपको दिए गए हैं जिससे कि आपकी तैयारी बढ़िया हो सके। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो प्यारे बच्चों, यदि आपको क्लियर नहीं दिख रहा है तो वीडियो की क्वालिटी इंक्रीज कर ले, इससे आपको साफ दिखे। चलिए बच्चों शुरू करते हैं। आपको दस क्वेश्चन मिलेंगे हिंदी के, ठीक है, दस क्वेश्चन मिलेंगे हिंदी के। ठीक है, तो देखो बच्चों, आपको एक सबसे पहले सूचना दी गई है। ओके, सूचना किस जगह से है? ग्राम शमनापुर, तहसील पिपरिया और जिला होशंगाबाद से सूचना दी गई है। नेत्र परीक्षण शिविर लगा हुआ है जहां आंखों की जांच होगी। ठीक है, इसी के आधार पर जो है वीडियो को पोस्ट करके इसको पढ़ लें, इसके आधार पर हमको आंसर देने हैं। देखो बच्चों, पहला क्वेश्चन है कि सूचना में दिए गए शिविर के लिए कौन से व्यक्ति पंजीयन कराना चाहेंगे। देखो बच्चों, सूचना में जो शिविर लगा है, जो दिया गया है, उसके लिए कौन से बच्चे, जो कौन से व्यक्ति हैं पंजीयन कराएंगे, इसका आंसर सही हो जाएगा जो आंखों से संबंधित समस्याओं से ग्रस्त व्यक्ति हैं। मतलब जो व्यक्ति जिनको आंखों की समस्या है वही व्यक्ति जो है इस समस्या का समाधान करवाएंगे। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन है कि शिविर का आयोजन क्यों किया गया। तो बच्चों, शिविर का आयोजन किया गया किस लिए, मैं आपको बताऊं, इसका ऑप्शन नंबर जो बी है, लोगों की सेवा के लिए शिविर का आयोजन किया गया। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन है कि ये दिया गया तीसरा क्वेश्चन कि नेत्र शिविर में आपकी भूमिका क्या हो सकती है। तो बच्चों, नेत्र शिविर में हमारी यह भूमिका हो सकती है कि हम स्वयं सेवक बन जाएं। ठीक है, स्वयं सेवक की मतलब हम खुद दूसरों की सेवा करें निस्वार्थ भाव से। तो ऑप्शन नंबर जो डी है चौ तीसरे का बिल्कुल सही हो जाएगा। चौथा क्वेश्चन है कि नेत्र शिविर के आयोजन के लिए उचित निर्देश क्या हो सकते हैं। तो बच्चों, नेत्र शिविर के आयोजन के लिए उचित निर्देश आपको चार दिए गए हैं, आपको बताना है कौन कौन से इसमें से हो सकते हैं। चौथा क्वेश्चन है, चौथे का आंसर ऑप्शन, ऑप्शन नंबर बी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। दूसरा और तीसरा, देखो दूसरा है कृपया पंक्ति बनाएं और तीसरा है अपना पहचान पत्र लेकर आए। ये दो ऑप्शन है जो बिल्कुल सही हो जाएंगे, यानी बी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है पांचवा क्वेश्चन कि शिविर का आयोजन किसके द्वारा किया गया। तो बच्चों, पांचवें क्वेश्चन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ग्राम पंचायत द्वारा जो है आपको पता होना चाहिए, ग्राम पंचायत द्वारा यह आयोजन किया गया। ठीक है, अब हम अगले पांच क्वेश्चनों पर चलते हैं। आगे आपको देखिए एक सूचना दी गई है। ठीक है बच्चों, सूचना को आप ध्यान से पढ़ लें, वीडियो को पॉज करें और इजीली इस सूचना को पढ़ें। ठीक है, इस सूचना के आधार पर हमको ये आंसर देना है। देखो बच्चों, पहला क्वेश्चन है कि कोरोना काल में शासकीय महाविद्यालयों में, मतलब ये छठवां क्वेश्चन है आपका, ध्यान रखना, ठीक है। छठवां क्वेश्चन है कि कोरोना काल में शासकीय विद्यालयों में से किस प्रकार शिक्षण कार्य किया जा रहा है। देखो बच्चों, कोरोना काल है तो आपको घर बैठे ही शिक्षण कार्य किया जाएगा, तो ऑप्शन हो गया बी, ऑनलाइन कक्षाओं का संचालन। ऑनलाइन कक्षाओं के संचालन के माध्यम से ही जो है आप कर रहे हैं। सातवां क्वेश्चन है आपका कि गतिविधि, सातवां क्वेश्चन क्या है? सातवां क्वेश्चन, गतिविधि आधारित शिक्षण कार्य किया जाता है क्योंकि, तो गतिविधि आधारित शिक्षण कार्य किया जाता है, यह इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, बच्चों का सर्वांगीण विकास हो सके, सभी तरह से उनका कौशल, बौद्धिक और मेंटली क्षमता जो है विकसित हो सके, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला है आपका क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आपका एट जो है बच्चों, एक मिनट बच्चों, क्वेश्चन नंबर एट है कि किस गतिविधि के द्वारा बच्चे स्वयं खोजकर ज्ञान का विकास करते हैं, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, आसपास की खोज विधि द्वारा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन शासकीय विद्यालयों के लिए सही नहीं है? तो इसमें से जो कथन ऑप्शन नंबर बी है कि शाला में शिक्षण शुल्क लेना, यह जो है शासकीय विद्यालयों में सही नहीं है, क्योंकि सरकारी स्कूल में शुल्क नहीं लगता है। और दसवां है, यह पोस्टर किसके लिए लिखा गया है? तो बच्चों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अभिभावकों के लिए यह जो है पोस्टर बनाया गया है, जिससे उनको जानकारी प्राप्त हो, ठीक है। इस तरह से आपका हिंदी का जो है क्लियर होता है वीडियो, ठीक है। अब बच्चों अपन चलते हैं गणित के क्वेश्चन पर और गणित के क्वेश्चनों को सॉल्व करते हैं। पेन कॉपी लेकर ही बैठे, ठीक है। देखिए बच्चों, गणित में आपका पहला क्वेश्चन है, गणित में आपका पहला क्वेश्चन है कि निम्न में से किस संख्या में पाँच से भाग देने पर शेषफल प्राप्त नहीं होगा, ठीक है बच्चों। तो आपको पता होना चाहिए पाँच का विभाज्यता का नियम क्या है, जिस पूरी संख्या पाँच से डिवाइड हो जाती है, कोई भी शेषफल नहीं बचता है। तो इकाई के अंक पे या तो पाँच हो या फिर जीरो हो। देखो बच्चों ऑप्शन नंबर जो बी है बिल्कुल सही हो जाएगा, क्योंकि इसके इकाई के अंक पे जीरो है तो जब आप पाँच से भाग देंगे उसमें कुछ नहीं बचने वाला, ठीक है। अब चलते हैं अपन दूसरे क्वेश्चन पे। दूसरा क्वेश्चन हमसे कहता है कि संख्या ये जो दी गई है इसमें नाइन से पूर्णतः विभाजित है, तो खाली बॉक्स में क्या आएगा? तो बच्चों नाइन का जो विभाज्यता का नियम है वो यह कहता है कि अगर सभी अंक, अंकों का जोड़ नौ से कट जाए तो पूरी संख्या कट जाएगी। देखो बच्चों इसको जोड़ लेते हैं, अच्छा चार और पाँच टोटल हो गए नौ, ठीक है, वो आठ और सात, आठ सात पंद्रह, पंद्रह और नौ हो जाएंगे चौबीस, ठीक है, क्या हो जाएंगे चौबीस। यदि हम इसमें, यदि हम इसमें तीन और जोड़ दें तो चौबीस से पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, तो सत्ताईस जो है नौ से विभाजित हो जाएगा। इसका मतलब दूसरे का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलते हैं हम थर्ड क्वेश्चन पे। थर्ड क्वेश्चन क्या है बच्चों, देखिए थर्ड क्वेश्चन है आपका, निम्न संख्याओं में से कौन सी संख्या चार और ग्यारह दोनों से विभाज्य है? तो चार से वो संख्या विभाज्य होती है जिसके इकाई दहाई और सैकड़ा, मतलब इकाई दहाई यानी पीछे के दो अंक जो है चार से कट जाएं, ठीक है। तो पीछे के दो अंक चार से कट जाएं तो वो संख्या, तो देखो बच्चों इसमें तो पीछे के दो फिफ्टी टू है और सिक्सटी टू, ये तो चार से कटेंगे नहीं, ठीक है, तो ये दो तो हो ही नहीं सकते। अब बाकी बची आपकी एक और दो, इनको करना है। अब ग्यारह से और चेक कर लो आप, ग्यारह से वह संख्या कटती है बच्चों जिसके सम और विषम जगह पर अंकों का जब अंतर है या तो जीरो हो जाए या ग्यारह से विभाजित हो जाए। जैसे कि अगर मैं लूँ कोई संख्या ले ली मैंने अगर कि दो चार पाँच छः दो, अब इसके सम पे क्या है दो पाँच और दो, मतलब एक छोड़ एक, इनको जोड़ दो, वो बाकी बची संख्याएं हैं जो इनको जोड़ दो और इनका अंतर निकालो। अगर अंतर जीरो होता है तो ग्यारह से विभाजित होगी, यदि अंतर ग्यारह से विभाजित है तो भी ग्यारह से विभाजित होगी। तो इस हिसाब से जब आप करेंगे तो इन दोनों में जो आपका आंसर आ जाएगा तीसरे का सही आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बी, सॉरी सही आंसर आएगा, तो सही आंसर आएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही है। क्यों? हाँ बी ही आ सकता है, ठीक है। क्यों ए नहीं आ सकता सिक्सटी टू, अब बी इसलिए आएगा क्योंकि पीछे की दो संख्याएं फिफ्टी टू है जो चार से डिवाइड भी जा रही है। क्यों? तेरह चौका बावन, यानी तेरह से कट रही है ना फिफ्टी टू, इसका मतलब चार से विभाजित है फिफ्टी टू, और यह ग्यारह ग्यारह से ही विभाजित है। इसके अंकों का आप सम और विषम प्लेस का अंतर देखना तो वह ग्यारह से विभाजित होगा या फिर जीरो होगा, ठीक है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है आपको देखिए, संख्या, क्वेश्चन नंबर फोर है कि संख्या नौ सात दो चार और डैश में इकाई के स्थान पर कौन सी संख्या लेने पर बनने वाली पांच अंकों की पूर्णतः विभाजित होगी। किससे? पूर्णतया संख्या छह से विभाजित होगी बच्चों। किससे विभाजित होगी? छह से। तो बच्चों छह से वही संख्या विभाजित होती है जो दो से या फिर तीन से कट जाए। देखो बच्चों मैं आपको बताऊं, दो से या तीन से कट जाए तो देखो बच्चों पाँच तो हम ले नहीं सकते क्योंकि पाँच तो इकाई का अंक पाँच हो जाएगा तो दो से नहीं कटेगी। इसका मतलब हम दो चार और छः इनमें से कोई भी ले सकते हैं। और तीन से विभाज्यता का नियम यह है कि सभी अंकों का जोड़ जो है तीन से कट जाना चाहिए। तो हमें इधर ऐसी संख्या रखनी है कि इन सभी अंकों का जोड़ करें तो वो तीन से कट जाए, तो वही संख्या तीन से कट जाएगी। इस हिसाब से आपके फोर्थ का जो आंसर है वो आना है आपका ऑप्शन नंबर ए, यानी चौथा का आपका ए ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। अब चलते हैं अपन पांचवें क्वेश्चन पर, ठीक है। पांचवा क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी संख्या आठ से तो विभाजित है परंतु छह से विभाजित नहीं है। तो आठ से वही संख्या विभाजित होती है जिसके पीछे के तीन अंक जो है आठ से कट जाए, लेकिन वो छह से मैंने बताया है जो दो और तीन से विभाजित हो। तो इस हिसाब से आपके पांचवे का जो आंसर है वो आपका आ जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर छठवें पर, छठवें पर क्वेश्चन नंबर छठवें पर चलते हैं।
संख्या आठ चार सात दो, आठ हज़ार चार सौ बहत्तर और छः हज़ार पाँच सौ सोलह का योग निम्न में से किस अंक से विभाजित नहीं होगा? इनका योग किस से विभाजित नहीं होगा? यदि हम इनका योग करें तो इकाई का अंक आएगा छः दो आठ, यानी आठ है ना, ठीक है। अगर आप इनका योग भी कर ले, जैसे आप इनका योग करेंगे तो कितना आएगा, आप पेन कॉपी पेन का योग करें, ठीक है, तो आप वह देखेंगे कि छठवें का आंसर है आपका ऑप्शन नंबर डी, यानी वो संख्या पाँच से विभाजित नहीं होगी, बाकी तीन से विभाजित होगी, क्योंकि पाँच से वही संख्या विभाजित होती है जिसके इकाई का अंक जीरो या पाँच हो। अब इसमें तो इकाई का अंक आठ आ रहा है तो इनको जोड़ने पर, ठीक है, तो यह पाँच से विभाजित नहीं होगी। सातवां प्रश्न है आपका कि तीन छः नौ और पंद्रह से विभाजित होने वाली सबसे छोटे पूर्ण वर्ग संख्या क्या है? तो बच्चों इसका आप एलसीएम लेंगे तो आपको मिलेगा क्या, इसका सही आंसर आने वाला है आपका सातवें का ऑप्शन नंबर बी नौ सौ। नौ सौ ही वो संख्या है जो तीन छः नौ और पंद्रह से पूर्णतया पूर्ण वर्ग भी है। और कौन नौ सौ किसका वर्ग है? तीस का वर्ग है। वर्ग मतलब दो बार गुणा करेंगे यदि हम तीस गुणा तीस को तो नौ सौ आएगा और सबसे विभाजित भी है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर आठवां आपका क्या बोलता है कि निम्न संख्याओं में से कौन सी संख्या तीन और चार दोनों से विभाजित है? तीन और चार दोनों से विभाजित है। क्वेश्चन नंबर आठवां, तो देखो बच्चों तीन और चार दोनों से विभाजित होने वाली संख्या है आपकी ऑप्शन नंबर बी, बी जो है तीन और चार दोनों से विभाजित है। क्वेश्चन नंबर नौवां है कि किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोण, आसन्न कोण क्या होते हैं? जिसमें कम से कम एक भुजा कॉमन हो। क्या बच्चों, जिसमें एक भुजा कॉमन हो, जैसे अगर मैं आपको एक बना दूं एक इस तरह से, जे कोण आसन्न कोण होगी, क्योंकि इसमें देखो अगर मैं नाम रख दूं ए बी सी और डी, तो इसमें देखो बच्चों ए बी सी, ए कौन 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 सा कोण है? ए बी सी, ठीक है, और ए कौन सा कोण है? डी सी बी, ठीक है। तो देखो इसमें भी ए बी सी और इसमें भी डी डी सी बी, ठीक है। तो देखो बी सी और बी सी दोनों में कॉमन भुजा एक है, यानी दोनों आसन्न कोण है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर आपसे कहा गया है, क्वेश्चन नंबर नौ में आपसे क्या कहा गया है कि किसी समांतर चतुर्भुज में दो आसन्न कोण चार अनुपात पांच के में है, इनकी क्या माप होगी? तो बच्चों आसन्न कोण एक सौ अस्सी को होते हैं समांतर चतुर्भुज में, ये बात बिल्कुल याद रखना। एक सौ अस्सी को आप कैसे निकालेंगे? एक सौ अस्सी को भाग दो आप, इनको जोड़े यानी चार और पाँच नौ से, नौ का भाग एक सौ अस्सी में देंगे तो आएगा आपके पास नौ दूनी अठारह बीस, तो बीस आप बीस का गुणा कर देंगे चार में तो जी आ जाएगा अस्सी, और बीस का पाँच में कर देंगे तो जी आ जाएगा सौ, अस्सी और सौ यानी ऑप्शन नंबर जो बी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दसवीं पर। दसवां क्वेश्चन है, यदि किसी समांतर चतुर्भुज के दो आसन्न कोण ए हैं तो इनके कोणों का अनुपात क्या होगा? तो बच्चों ए जो आसन्न कोण है ये दोनों इनका जोड़ जो है एक सौ अस्सी होगा। तो यदि आप इनको करें तो देखो पाँच एक्स और दस एक्स टोटल हो गया पंद्रह एक्स, ठीक है, और माइनस पाँच और प्लस पैंतीस तो हो गया आपके पास प्लस के तीस, ठीक है, और बराबर आपके पास हो गया एक सौ अस्सी, एक सौ वो तीस जो है इस तरफ चला गया तीस जो है इस तरफ चला गया तो माइनस हो गया, तो पंद्रह एक्स बचा, बराबर में आ जाएंगे आपके पास डेढ़ सौ, और पंद्रह जो है डेढ़ सौ से कट जाएगा तो एक्स बराबर आ जाएगा दस। ठीक है बच्चों, एक्स बराबर क्या आ जाएगा दस। जब x बराबर दस आपके पास आ जाएगा तो अब देखो आपको दो कोण दिए थे, फाइव एक्स माइनस फाइव और ten x plus thirty five. X में आप दस की दस रख दो, एक्स की जगह पे दस, दस पना पचास माइनस पाँच पैंतालीस, ठीक है, और दस दशमलव सौ माइनस वो पैंतीस, तो ये हो जाएगा आपका। तो बच्चों इधर हमको क्या करना है, दस गुणे दस यानी सौ, सौ प्लस पैंतीस तो एक सौ पैंतीस, और पैंतालीस से आप काट लीजिए तो पैंतालीस से कम पैंतालीस, पैंतालीस एक सौ पैंतीस, यानी आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर सी। इस तरह से आपने जो मैथ के क्वेश्चन है वो बच्चों सॉल्व होते हैं। ठीक है, अब आ जाते हैं बच्चों विज्ञान पर। विज्ञान के दस क्वेश्चनों को हम सॉल्व करेंगे। देखो सबसे पहला क्वेश्चन आपसे कहा गया है कि एक वस्तु से दूसरी वस्तु पर विद्युत आवेश को स्थानांतरित करना, इसके लिए दोनों वस्तुओं को संयोजन किया जाना चाहिए। किससे? तो तांबे के तार से। किससे बच्चों? तांबे के तार से अगर दोनों को हम बांधेंगे तो एक बस एक जगह से दूसरी जगह जो है करंट ट्रांसफर हो सकता है। पहले का है ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, दूसरा क्वेश्चन क्या बोलता है आपसे, देखो दूसरा क्वेश्चन है आपका कि क्या होता है जब जल बाष्प बनती है और बारिश की बूंदों के रूप में तरल में बदल जाती है। तो बच्चों आपको पता होना चाहिए दूसरे का जो है आपका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गर्मी पहले अवशोषित होती है और छोड़ी जाती है, यही जो है आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीसरा कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना भूकंप का कारण बन सकती है। तो बच्चों भूकंप का कारण बनने वाली जो घटना है तो आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा क्या, तीनों, यानी डी ऑप्शन एक दो तीन, यानी कि पृथ्वी की प्लेटें, ज्वालामुखी विस्फोट और भूमिगत परमाणु विस्फोट, यही जो है आपके ऑप्शन तीन हो जाएंगे। चौथा क्वेश्चन है आपका कि कुछ माध्यमों की सूची नीचे दी गई है, लकड़ी, जल, वायु, निर्वात, इनमें से किन माध्यमों में गत, गत, ध्वनि गमन कर सकती है। तो बच्चों लकड़ी, जल, वायु में ध्वनि जो है आ जा सकती है, निर्वात जो है बिल्कुल खाली रहता है, जहां कुछ भी नहीं रहता है तो वहां जो है ध्वनि नहीं जा सकती, एक दो तीन में जा सकती है। तो ऑप्शन नंबर जो बी है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, चौथे का ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, अब चलते हैं अपन पांचवें क्वेश्चन पे। पांचवा है कि एक्स एक भौतिक इकाई है। एक्स क्या है? एक भौतिक इकाई जो किन्हीं दो सतहों के बीच स्नेहक के प्रयोग से घट जाती है। जब दो सतहों के बीच में यदि हम ग्रीस लगा देंगे तो उनमें घर्षण कम हो जाएगा, चिकनाहट पैदा हो जाएगी। तो हम क्या कहेंगे, एक्स को जो हो जाएगा घर्षण, यानी सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर छठवां आपसे क्या कहता है, देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर छठवां है बच्चों कि चित्र में दिए गए लड़के को किसी संदूक की दाहिनी ओर धकेलते हुए दिखाया गया है, संदूक पर घर्षण बल। तो जब बच्चों हम किसी फोर्स लगाते हैं किसी भी दिशा में तो उसकी विपरीत दिशा में घर्षण बल काम करता है। तो यदि वह देखो तो बाईं ओर से दाहिनी ओर, यदि वो फोर्स लगा रहा है दाहिनी ओर से बाहिनी बाईं ओर तो घर्षण बल लगेगा ऑप्शन नंबर बी बाईं ओर से दाहिनी ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सातवां जो है आपका क्या बोलता है अपन से कि जब दो वस्तुएं जो एक दूसरे के संपर्क में हैं एक दूसरे के सापेक्ष गति करें तो गति करने की प्रवृत्ति रखें तो घर्षण बल तभी कार्य करता है। यानी ऑप्शन नंबर जो आपका सेवन है वो है, उसका सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी कि ठोस, द्रव और गैस अवस्था पर निर्भर नहीं करता है, ठीक है बच्चों। अगला है क्वेश्चन नंबर आपका ना क्वेश्चन नंबर एट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है, ध्रुव तारा सभी दिशा सभी मौसमों में स्थिर क्यों दिखाई देता है? जिसका सही आंसर है यह पृथ्वी के उत्तरी ध्रुव की अक्ष पर स्थित है, इसलिए यह सभी दिशाओं में एक जैसा दिखाई, सभी मौसम में एक जैसा दिखाई देता है, ठीक है। अब नौवां क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। नौवां क्वेश्चन है कि मान लीजिए पृथ्वी और मंगल के बीच में एक नया ग्रह खोजा गया, इसका आवर्तकाल क्या होगा? तो बच्चों पृथ्वी और मंगल के बीच में यदि हम नया ग्रह खोज लेंगे तो पृथ्वी के बाद है और मंगल के पहले है, तो पृथ्वी के बाद होगा तो पृथ्वी से तो ज़्यादा टाइम लेगा सूरज का चक्कर लगाने में, लेकिन मंगल से वो कम लेगा, ठीक है। तो मंगल के आवर्तकाल की अपेक्षा कम, यानी ऑप्शन नंबर ए जो है सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दसवां है आपका कि उपरोक्त तालिका का सही मिलान करिए। तो उपरोक्त तालिका का सही मिलान कर दे, मैं इसका सही आंसर आपको बता दूं, इसका सही आंसर आपका जो है हो जाएगा क्या, दसवीं का ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही हो जाएगा। पहले का है बीसीजी जो होता है आपका टीबी की रोकथाम के लिए, दूसरे का है fourth OPV polio drop polio की रोकथाम के लिए, ठीक है, खसरा एमआर खसरा की और डिप्थीरिया डीपीटी के लिए। इस तरह से आपके टेन क्वेश्चन जो हैं किसके विज्ञान के सॉल्व होते हैं। अब चलते हैं हम सामाजिक विज्ञान पर, ठीक है बच्चों। तो सामाजिक विज्ञान में पहला क्वेश्चन आपसे कहा गया है कि भारत की स्वतंत्रता की कल्पना के साथ सर्वप्रथम भारतीय राष्ट्रध्वज किसने फहराया? पहला है आंसर सही हो जाएगा option number A madam Bhikaji Cama ने, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन है गांधी जी द्वारा दांडी यात्रा करने का प्रमुख उद्देश्य था, तो दूसरा क्वेश्चन है जी, ठीक है। तो दूसरे क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए नमक कानून भंग करने के लिए, ठीक है। तीसरा क्वेश्चन है रोलेट एक्ट लागू करने का उद्देश्य था, तो बच्चों रोलेट एक्ट जो है लागू करने का उद्देश्य था क्या, तीसरे का सही हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रीय भावना को कमजोर करना, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन नंबर फोर जो है आपका हो जाएगा क्वेश्चन नंबर फोर आपका हो जाएगा कि अधिकांश विनाशकारी भूकंपों का मुख्य कारण होता है, तो अधिकांश विनाशकारी भूकंपों का मुख्य कारण होता है आपका ऑप्शन नंबर सी, पृथ्वी का प्लेटों का टकराव। क्वेश्चन नंबर पांचवा है, खुदाई के दौरान चट्टानों में जानवरों, वनस्पति और सूक्ष्म जीवों का अवशेष प्राप्त होते हैं, चट्टान का पता लगाइए। तो पांचवें का सही ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, वे अवसादी चट्टानें कहलाती हैं। ठीक है, अवसादी चट्टानें। क्वेश्चन नंबर छठवां आपसे कहा गया है कि यदि खेत में पहले की तुलना में कम उत्पादन होने लगे तो आपके खेत में किस चीज़ की कमी है? तो बच्चों आपके क्वेश्चन नंबर छठवें का सही आंसर हो जाएगा ह्यूमस। ह्यूमस जो है पृथ्वी के ऊपर यानी कि भूमि के ऊपर रहता है, जो खाद बनाता है एक प्रकार की, तो यानी उत्पादन क्षमता बढ़ाता है। अगला है, जन साक्षरता कार्यक्रम किसके किसके लिए चलाया जाता है? तो सातवें का सही आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के आयु के निरक्षर लोगों के लिए। ठीक है बच्चों, सॉरी, और सातवें का हो जाएगा आपका निरक्षर, पंद्रह वर्ष से अधिक आयु के निरक्षर, ठीक है, उनके लिए जो है चलाया जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी। आठवां क्वेश्चन है कि द्वीपीय महाद्वीप कौन सा है? तो द्वीपीय महाद्वीप जो है बच्चों इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ऑस्ट्रेलिया जो है द्वीपीय महाद्वीप है, चारों तरफ से पानी से घिरा हुआ है। क्वेश्चन नंबर नौ जो है आपका क्या कहा गया है क्वेश्चन नंबर नौ में, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय किसके मध्य हुए विवादों का निर्णय करता है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो है बच्चों वो करता है सदस्य राष्ट्रों के मध्य विवाद। ठीक है बच्चों, और अगला जो लास्ट है बट नॉट लीस्ट, इनमें से कौन सी सामाजिक समस्या नहीं है? महिला रोजगार जो है सामाजिक समस्या नहीं है, बाकी सभी जो है एक सामाजिक समस्याएं हैं। इस तरह से आपका जो क्वेश्चन अभ्यास टेस्ट पेपर सॉल्व होता है। आई होप कि आपको क्लियर हो चुका होगा। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर दे बच्चों। मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट वीडियो में। Take care.